नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने realme c33s के फ़ोन में या realme का कोई भी फ़ोन है उसमें आप लोग अपने whatsapp पर फिंगरप्रिंट लॉक लगाना चाहते हैं तो आप लोग फिंगरप्रिंट लॉक कैसे लगाएंगे, आज की वीडियो में सब कुछ मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर करिएगा और कोई अच्छा सा कमेंट कर देना। तो चलिए आपको लाइव प्रूफ लगा के फटाफट दिखाते हैं दो मिनट के अंदर। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले whatsapp को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको राइट साइड ऊपर की तरफ थ्री डॉट देखने को मिल जाते हैं। इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे की साइड आप लोगों को सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको इस सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ पे सबसे ऊपर आप लोग देखेंगे अकाउंट का ऑप्शन है। यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट का ऑप्शन, आप लोग ध्यान से देख लीजिए। अकाउंट पर आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। सबसे ऊपर आप देखेंगे प्राइवेसी का ऑप्शन है। आपको प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देखिएगा कुछ ऐसा इंटरफेस। अब यहाँ पे सबसे नीचे आप लोगों को आना है। यहाँ पे जब आप लोग नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद यहाँ पे देखेंगे फिंगरप्रिंट लॉक का ऑप्शन मिलता है। आप लोगों को फिंगरप्रिंट लॉक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिंगरप्रिंट लॉक पर जैसे आप लोग क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट टाइम आप लोग देखेंगे अनलॉक विथ फिंगरप्रिंट का ऑप्शन, तो इसको आपको ऑन करना है। लेकिन दोस्तों जैसे ही आप लोग इसको ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में जो भी फिंगरप्रिंट लगा हुआ है आपका, वो फिंगरप्रिंट मांगेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये मांग रहा है फिंगरप्रिंट। अपना फिंगरप्रिंट जो भी लगा है उसको लगा दीजिए। दोबारा एक बार यहाँ पे अपने फिंगरप्रिंट में अपना जो है अंगुली जो है लगा दीजिए। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद आफ्टर वन मिनट ये रहता है, तो इसको आप आफ्टर थर्टी सेकेंड करना चाहते हैं कर सकते हैं, वरना आपको मैं सजेस्ट करूंगा इमीडिएटली का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इमीडिएटली पर क्लिक कर देंगे तो एक बार whatsapp को अनलॉक करेंगे, फिर दोबारा कोई जो ओपन करेगा तो फिर लॉक रहेगा। और यहाँ पे शो कंटेंट इन नोटिफिकेशन इसको बंद कर देंगे तो कोई भी मैसेज आएगा तो आपके नोटिफिकेशन में वो शो नहीं होगा कोई भी, ताकि पढ़ ना पाए। अब यहाँ पे देख सकते हैं हम आ जाते हैं होम स्क्रीन पे, whatsapp को ओपन करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट लॉक लग चुका है। अब ये फिंगरप्रिंट मांग रहा है, जो भी आपका फिंगर लगा हुआ आपके फ़ोन में उसको लगाइए, तुरंत आपका फ़ोन जो है whatsapp अनलॉक हो जाता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।